जै श्री राम जै वाकिश्वर धाम दोस्तों जिन्दगी में हर कोई खुश रहना चाहता है और वो चाहता है कि उसे किसी भी तरह की कोई परिशानी का सामना न करना पड़े और हर व्यक्ति अपने जीवन में कुछ ऐसा करे कि मा लक्ष्मी की किरपा उस पर सदा सदा के लिए बनी रहे और वो जल्दी से करोड़ पती बन जाए जैसा कि आप सब जानते हैं कि घर में परवीश करते समय सबसे पहले घर का द्वार आता है यानि कि वास्तु शाष्तर के अनुसार घर में परवीश द्वार का काफी महत्व होता है घर में मुख्य दर्वाजी के द्वारा ही सभी का आगमन होता है अगर घर का दर्वाजा सही स्थिती में या सही दिशा में होता है तो आपके जीवन में खुशाली ही खुशाली होती है और यदि आप उस दर्वाजी की पास कुछ विशेश कारिये कर देते हैं यानि कि कुछ चोटे-चोटे से यदि उपाये कर लेते हैं तो आप अपने जीवन में दिन दुनी और रात चोगनी तरक्की कर सकते हैं क्योंकि घर में किसी का भी प्रवेश होना हमारे मुख्य दर्वाजे पर ही निर्भर होता है यानि कि हर कोई हमारे घर में हमारे दर्वाजे से ही प्रवेश करता है अगर हमारे घर में धन की बढ़ इस थाई रूप में निवास कर सकते हैं इस प्रकार आप अपने धन में बढ़ोतरी कर सकते हैं और आपको करोड़पती बनने से कोई भी नहीं रोक सकता तो शाश्त्रों के अनुसार मुख्य दरवाजे का हमारे जीवन में विशिश महत्व है दोस्तो आज हम आपको कुछ इस प्रकार के उपाई बताएंगे कि आप सुभे के समय अपना दरवाजा खोड़ने के बाद ऐसे क्या काम करें कि आपको सुक और समरिधी की प्राप्ती हो अपना घर होना सबका एक सपना होता है और इस सपने को पूरा करने के लिए हर कोई कड़ी मेहनत भी करता है वास्तु शाष्त्र के अनुसार घर का मुख्य दरवाजा दो पल्लों का होना चाहिए जी हाँ घर का मुख्य दरवाजा दो पल्लों का होना चाहिए ना कि एक पल्ले का इसके अलावा घर का मुख्य दर्वाजा घर के अन्य दर्वाजों की तुलना में बड़ा होना चाहिए इसके अलावा आपको मुख्य दर्वाजे पर सफाई का भी विशेश ध्यान रखना चाहिए तो आईए जानते हैं कि ऐसे कौन से उपाय है जिनको मुख्य दर्वाजे पर करने पर आपको विशेश फल की प्राप्ति होगी सुबे उठकर दर्वाजा खोलते समय कुछ ऐसे उपाय हैं जो कि आपको करने हैं और यदि आप ये उपाय करते हैं तो आपको करोडपति बनने से कोई भी नहीं रोक सकता जी हाँ दोस्तों कोई भी नहीं रोक सकता तो अब आप ध्यान से सुनिएगा लेकिन उससे पहले आप सभी से मेरी एक रिक्विस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें वीडियो को बीच में छोड़ कर ना जाएं या फिर वीडियो को स्किप करके ना देखें आनित करते हैं रात को जब आप सोते हैं तो सोने से पहले आपको क्या करना है पूजा वाला लोटा ले और उस लोटे में जल भरके रख ले तो अगले सुबे जब आप सो कर उठते हैं तब आप अपनी घर की दोनों चोखट पर थोड़ा थोड़ा सा जल छिड़त दें यदि और आपके पास गंगा जल है तो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं यह काफी शुब होगा लेकिन यदि आपके पास गंगा जल नहीं है तो भी कोई बात नहीं आप साधरन जल का उपयोग भी कर सकते हैं इस उपाई को कंडे से आपके घर की पवित्रता बनी रहेगी और घर में सुक समरिध्धी का आगमन होगा अलक्षमी की आप पर विशेश क्रपा दरश्टी होगी अगला उपाय जब आप अपने घर में पोचा लगाते हैं तो पोचा लगाते समय आप पोचे के पानी में थोड़ा सा नमक और एक चुटकी भर हल्दे डाल कर पोचा लगाएं जी एक बात का धियान रखना है कि यह उपाय आपको ब्रस्पतिवार के दिन नहीं करना है जी हाँ दोस्तों आपको ब्रस्पतिवार यानि के गुरवार के दिन पोचे के पानी में नमक और हल्दी नहीं डालना है ब्रस्पतिवार के दिन आपको केवल साधा पानी रखना है औ आप अपने घर के मुख्य द्वार पर जाडू लगाने से पहले वहाँ पर दो बाल्टी पानी डाल दीजें। जाडू टोना किया है या किसी की बुरी नजर आपके घर पर लगी है यदि आप जाडू लगाने से पहले वहाँ पर दो बाल्टी पानी डालते हैं और उसके बाद में जाडू लगाते हैं। करके ठक चुके हैं। उसके बावचूद भी आपके घर की दरीरता खतम नहीं होती। गरीबी आपका पीछा ही नहीं छोड़ती। तो आपको क्या करना है कि आप अपने घर के मुख्य दर्वाजे पर गनेश्ची की तस्वीर लगाएं। जी हाँ दोस्तों आप अपने घर के मुख्य दर्वाजे पर गनेश्ची की तस्वीर लगाएं। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि गनेश्ची की तस्वीर आपको बाहर नहीं लगानी है बलकि तस्वीर को अंदर की तरफ ऐसे लगाना है कि गनेश्ची की पीठ बाहर की तरफ हो क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि भगवान गनेश्ची की पीठ में दर्विता का निवास होता इसलिए गणेश जी की तस्वीर जब भी आप अपनी घर में लगाएं तो इस प्रकार से लगाएं कि गणेश जी का मुख घर के अंदर हो और उनकी पीठ घर के बाहर की तरफ हो इससे क्या होगा कि दरिता आपके घर के बाहर ही रहेगी वह कभी भी आपके घर में परवेश नहीं कर पाएगी यह बहुत ही अच्चूक उपाय है इसे आप पवश्य करें धन संबंदि समस्या के निवारन हेतु एक और छोटा सा उपाय है दोस्तों आप ब्रस्पतिवार के दिन अशोक के पत्ते लें और उन पत्तों से घर के दरवाजी पर लगाने के लिए बंदनवा को आप हर रस्पतिवार यानि के गुरुवार के दिन बदलते रहें इस उपाय को करने से आपको सो प्रतिशत धन की प्राप्ति होगी और आप जल्द से जल्द करोड़पति बनेंगे आपके घर में माता लक्षमी और भगवान कुबीर का इस्थाई निवास होगा सुख स कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आपने इन में से कौन सा उपाय किया माता लक्षमी की किरपा सदेव आप पर और आपके परिवार पर बनी रहें मिलते हैं एक और नई वीडियो में जै श्री राम जै बागिश्वर धाम सरकार